वेलकम स्टूडेंट्स, आज हम देखने वाले हैं वर्कशीट नंबर 17, क्लास टेंथ की ये वर्कशीट है 13th August की। इसके अंदर जो हमारा टॉपिक है वो इकोनॉमिक्स का टॉपिक है जो Social Science के अंदर आता है। और आज हम देखने वाले हैं चैप्टर डेवलपमेंट, जो टॉपिक है डेवलपमेंट, जिसको हम हिंदी में कहते हैं विकास। तो डेवलपमेंट कैसे मेजर करा जाता है हम इसके अंदर वो देखेंगे। बेसिकली देशों को कंपेयर करने के लिए जो वर्ल्ड बैंक है वो एक मापदंड यूज करता है जिसे कहते हैं पर कैपिटा इनकम। बेसिकली इसका मतलब हो गया कि हर एक इंसान एक देश में कितनी आमदनी करता है, वो कितनी आमदनी करता है। तो जितना ज़्यादा आमदनी होगी उसकी, उसे उसी हिसाब से देश को अमीर और गरीब की कैटेगरी में डाला जाता है। तो जैसे कि आप जानते हैं कि अमेरिका में ज़्यादा पर बंदे की आमदनी, हम जानते भी हैं कि वो ज़्यादा डेवलप्ड है, तो उसको डेवलप्ड बोलते किस वजह से हैं, वो एक मापदंड ये भी है कि वो लोगों की आमदनी देखते हैं पर बंदे की। अब इसको कैसे कैलकुलेट करा जाता है per capita income? Per capita income को जिसको हम कहते हैं प्रति व्यक्ति आय। तो हर एक बंदे की आय कैसे निकालेंगे? अगर हम सबकी, पूरे देश में जितने लोग हैं उन सबकी जितनी आय होती है उनको जमा करें और डिवाइड कर दें, हम भाग कर दें पॉपुलेशन से, तो उससे हमें पता चल जाएगा प्रति व्यक्ति आय। आइए चलते हैं क्वेश्चन आंसर्स की तरफ। यहाँ मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही आंसर लिख दिए हैं। पहला क्वेश्चन है, why does national income and average income is not considered as useful measure in comparing countries. यहाँ पे एवरेज इनकम की जगह पे टोटल इनकम होना चाहिए था, बिकॉज दोनों ही बुरे नहीं है। टोटल इनकम कई मायनों में बुरी हो सकती है। तो और जो नेशनल इनकम है या जैसे हम टोटल इनकम भी कहते हैं, वो कैलकुलेट करी जाती है जब सब लोगों की आय को हम ऐड कर रहे हैं, टोटल करें, जिसकी वजह से वो क्लियर पिक्चर हमें नहीं पता चलती कि फाइनेंशियल हेल्थ इंडिया की कैसी है। फॉर एग्जांपल अगर हम लें कि एक कंट्री में सपोज करो सिर्फ दस लोग हैं, अगर नौ लोग दस दस रुपए कमाते हैं, मतलब नब्बे रुपए हो गए, दसवां बंदा सौ रुपए कमा रहा है अकेला, तो टोटल पता चल जाएगा कि भाई वहाँ पे एक सौ नब्बे रुपए कमाए जा रहे हैं। बट ऐसा नहीं है कि सारे के सारे लोग सुखी हैं, तो उसमें सिर्फ क्या है, एक बंदा ही सबसे ज़्यादा अच्छा काम कर रहा है या सबसे ज़्यादा कमा रहा है। तो टोटल इनकम से क्या होता है कि एक मिसलीडिंग पिक्चर पता चलती है, उससे सही ढंग से पता नहीं चल पाता कि देश कैसा कर रहा है। तो what is per capita income, how it is calculated.
So per capita income हो गई जो प्रति व्यक्ति आय कहते हैं जिसको हम, जो प्रति व्यक्ति आय है वो कैसे निकाली जाती है? पूरे देश में जितने लोग हैं वो जितना कमाते हैं उन सबको टोटल करा जाता है, ऐड करा जाता है और उसको भाग कर दिया जाता है जनसंख्या से। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, पर कैपिटा इनकम हम निकाल सकते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, what criteria are used by World Bank to compare the development of country in its report? तो जो पैराग्राफ था उसमें एक रिपोर्ट के बारे में बताया था जिसके अंदर वर्ल्ड बैंक ने कंपेयर करने का एक तरीका बताया है कंट्रीज को, जो कि तरीका है विश्व बैंक के द्वारा जो दिया गया है वो है प्रति व्यक्ति आय, जिसके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। इंडिया कहाँ पे इस लोकेट करता है, मतलब इंडिया की स्थिति क्या है। जैसा कि आप ये ग्राफ देख पा रहे हैं, इंडिया यहाँ पे देखें बिल्कुल ही मिडिल क्लास के उस कैटेगरी में आता है, लोअर मिडिल क्लास के लिए। आपके सामने और भी यहाँ पे देशों का दे रखा है, अफगानिस्तान बहुत ही नीचे है, सबसे ऊपर है मालदीव। तो मालदीव का जो है वो नाइन थाउजेंड से भी ज़्यादा प्रति व्यक्ति आय है। ये सारे के सारे जो वैल्यू है वो डॉलर में है। ये सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पे समझाने के लिए मैंने आपको दिखाया कि किस तरीके से इंडिया बाकी देशों के कंपैरिजन में स्टैंड करता है। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। If a large portion of the total income is concentrated in the hand of few people, कुछ लोग अगर ज़्यादा कमाएं तो क्या होगा। अभी मैंने एग्जांपल यहाँ पे अभी बताया था, तो इसको यहाँ पे देख लेते हैं। यहाँ पे ईयर्स लिखा हुआ है, इसको रुपीस में समझें क्योंकि इस इमेज में मेरे को रुपीस में मिल नहीं रहा था। तो आप समझें कि अगर यहाँ पे बारह हज़ार, बारह हज़ार, बारह हज़ार, तेरह हज़ार, तेरह हज़ार, तेरह हज़ार, इस तरीके से यहाँ पर छः लोग हैं जो कमा रहे हैं, तो प्रति व्यक्ति आय लगभग हो जाएगी साढ़े बारह हज़ार रुपये। अगर वहीं पर बारह, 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 तेरह, तेरह और एक बंदे की आय चौंतीस हज़ार रुपये है, तो एवरेज इनकम हो जाएगी जो हो जाएगी सोलह हज़ार रुपये। इससे हमें अगर ये सिनेरियो देखा जाए तो इससे हमें पता चलेगा कि इनकम जो है हर एक व्यक्ति की लगभग सोलह हज़ार रुपये है। बट ऐसा तो नहीं है, यहाँ पे पांच लोग ऐसे हैं, मतलब मेजॉरिटी ऑफ लोग ऐसे हैं जिनकी प्रति व्यक्ति आय जो है सोलह हजार से भी कम है, मतलब एवरेज से कम है, जो कि हो सकती है मिसलीडिंग। तो तभी यहाँ पे बोला है average income fails to reflect real distribution income. तो यहाँ पर जो क्लियर इमेज है वो देश की नहीं पता चलती। तो यही चीज मैंने यहाँ पे इमेज में दिखाई है, बस ध्यान रखें यहाँ पे ईयर्स की जगह पे रुपीस कर दें, और ये मैंने सेम आंसर हिंदी में भी लिखा हुआ है, तो आप यहाँ से आप हिंदी में भी लिख सकते हैं। तो अगर कोई डाउट हो इन क्वेश्चंस में या टॉपिक में तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में पूछ लें। अभी के लिए इतना ही, नेक्स्ट वर्कशीट की तरफ चलते हैं।
हेलो स्टूडेंट्स, आइए अब आपकी English की वर्कशीट देख लेते हैं, वर्कशीट नंबर 17। तो ये जो वर्कशीट है आपकी, ये वर्कशीट है 13 August की वर्कशीट, थर्सडे की वर्कशीट। और पिछली जो आपकी वर्कशीट थी, चैप्टर स्टोरी थी अ लेटर टू गॉड, उसी की कंटिन्यूएशन है ये वर्कशीट। तो अगर आपको ये वाली स्टोरी जो है वो समझनी है तो आप दोबारा से पिछली वर्कशीट्स देख सकते हैं और ये स्टोरी की शुरुआत समझ सकते हैं। अभी इस स्टोरी में आगे क्या है ये आगे हम पढ़ लेते हैं। तो पिछली बार स्टोरी में ये था कि हेलस्टॉर्म आ जाता है और लेंचो नाम का जो फार्मर है उसकी पूरी की पूरी जो क्रॉप है वो डिस्ट्रॉय हो चुकी है। अब आगे देखते हैं क्या हुआ। The hailstorm destroyed the crop and left nothing. That's what they say. No one dies of hunger. All through the night, Lencho thought only of his one hope, the help of God, whose eyes, as he had been instructed, see everything, even what is deep in one's conscience. तो हेलस्टॉर्म जो था, ओलों की जो बरसात हुई थी, उससे जो उसकी क्रॉप थी, उसका जो फार्म था, खेत था, वो पूरा बर्बाद हो गया था। तो उसके बाद लेंचो बहुत ही चिंतित है और वो सोच रहा है कि अच्छा, अब समझ में आया कि लोग जब कहते हैं कि कोई भूख से नहीं मरता है बल्कि इस तरह से मरता है, तो ऐसा नहीं होता है कि खाना किसी को डायरेक्टली नहीं मिलता है, बल्कि ऐसी और कई चीजें हो जाती हैं जिसकी वजह से उनको खाना मिलना बंद हो जाता है और तब वो मरते हैं। तो ये सोचते हुए, लेकिन फिर भी लेंचो के मन में होप थी, उसके मन में अभी भी उम्मीद थी, और वो उम्मीद थी उसकी हेल्प ऑफ गॉड की। तो उसे लेंचो को ये लगता था, उसको ये बहुत ज्यादा विश्वास था उसके मन में कि भगवान सब देखता है, भगवान की आंखें जो हैं वो हर जगह देखती हैं और सब कुछ देखती है, यहाँ तक कि किसी के मन में कॉन्शियंस, यहाँ पर ध्यान से ये कॉन्साइंस नहीं है, ये वर्ड है कॉन्शियंस। तो किसी के मन में क्या चल रहा है, उसके मॉरल क्या थॉट्स चल रहे हैं, कितने उसके नैतिक मूल उसके दिमाग में चल रहे हैं, ये भी भगवान देख लेता है। Lencho was an ox of a man working like an animal in the fields, but still he knew how to write. तो लेंचो जो था वो एक बैल की तरह इंसान था, वो बिल्कुल बैल की तरह अपने खेत में काम करता था, लेकिन फिर भी ये सब इसके बावजूद भी उसे लिखना पढ़ना आता था। तो ऐसा नहीं था कि सिर्फ उसे खेत में काम करना आता था, बल्कि वो पढ़ा लिखा इंसान था, उसे लिखना आता था। तो ये ध्यान दीजिए यहाँ पर, an ox of a man जो है एक मेटाफर है, बाद में एक क्वेश्चन है इस पर, तो इसे समझ लीजिए। ऑक्स ऑफ अ मैन मतलब बैल की तरह इंसान था वो, मतलब कि बहुत ही हार्ड वर्किंग इंसान था। ऐसा नहीं था कि सच में बैल था वो, लेकिन बहुत उसकी बैल की जो क्वालिटी होती है कि बस वो जी जान लगाकर खेतों में काम करता है, तो लेंचो भी उसी तरह का इंसान था जो बिल्कुल मेहनत करके हार्ड वर्किंगली वो अपने खेत में काम करता था।
He decided to write a letter to God to seek his help. तो लेंचो ने अब ये सोचा, ये डिसाइड करा कि अब मैं काम करता हूँ क्योंकि भगवान तो हर जगह है, भगवान सब देखता है, और क्योंकि उसका भगवान में बहुत विश्वास था तो उसने सोचा कि चलो अब मैं भगवान को लेटर लिखूंगा, एक खत लिखूंगा। He wrote to God on the envelope, but the letter inside and still troubled went to town. तो उसने क्या किया, उसने लेटर लिखा गॉड को और उसे लिफाफे में डाला, एनवेलप में डाला, उस लेटर को एनवेलप के अंदर डाला और फिर लेकिन फिर भी वो थोड़ा सा परेशान तो था ऑफ कोर्स, लेकिन होप के साथ कि भगवान उसका लेटर लेगा तो वो उस एनवेलप को लेकर वहां पर टाउन की तरफ चल दिया। At the post office, he placed a stamp on the letter and dropped it into the mailbox. तो जब वो पोस्ट ऑफिस पहुंचा, उसने अपने लेटर के ऊपर स्टैम्प लगाया और मेल बॉक्स में उसने लिख दिया। तो ध्यान दीजिए, यहाँ एनवेलप पे उसने लिखा था टू गॉड, उसने गॉड को साइन किया था, कुछ एड्रेस नहीं था, कुछ नहीं था, बस उसने लेटर अंदर डाला और वहां पर एनवेलप जो है मेल कर दिया स्टैम्प लगाकर। अब ऑफ कोर्स गॉड का कोई मेल तो है नहीं, तो गॉड के पास तो मेल कहाँ ही पहुंचता, लेकिन वहां पर जो पोस्ट ऑफिस में पोस्ट मास्टर थे उसके पास वो मेल पहुंचा, क्योंकि पोस्ट मास्टर के पास लोग गए, वहां पे एम्प्लॉइज जो थे पोस्ट ऑफिस के, उन्होंने ये लेटर देखा और कहा कि अब यहाँ पे एड्रेस तो लिखा है नहीं, अब हम इसे कहाँ पोस्ट करें, तो वो पोस्ट मास्टर के पास लेकर गए। अब पोस्ट मास्टर ने क्या किया, the post master, a fat amiable fellow, also broke out laughing. But almost immediately he turned serious and tapping the letter on his desk, desk commented, What faith! I wish I had the faith of the man who wrote this letter, starting up a correspondence with God. तो जो पोस्ट मास्टर था वो बहुत ही अच्छा इंसान था, बहुत ही भला इंसान था, थोड़ा मोटा था वो, फैट था, लेकिन बहुत ही एमिएबल इंसान था वो, बहुत ही फ्रेंडली था, प्लेजेंट था। तो जैसे सभी एम्प्लॉयज हंस रहे थे कि अरे ये देखो इसने तो भगवान को खत लिखा है, भगवान को लेटर लिखा है, तो सब हंस रहे थे। तो ऐसे ही वो भी एक बार तो हंसा, लेकिन जल्द ही एकदम से वो सीरियस हो गया और लेटर को उसने अपने डेस्क पे ऐसे टैप करते हुए कमेंट किया कि वाह क्या विश्वास है, काश मेरे पास भी भगवान के लिए इतना विश्वास होता, मुझ में भी भगवान में इतना विश्वास होता कि मैं भगवान को लेटर लिख पाता। मतलब ये विश्वास का नेक्स्ट लेवल है कि वो उसे इतना पता है कि भगवान है तो इसलिए उनके लिए लेटर तक उसने लिख डाला। So in order not to shake the writer's faith in God, the postmaster came up with an idea. Answer the letter. तो क्योंकि वो उसका विश्वास तोड़ना नहीं चाहता था लेंचो का, तो पोस्टमास्टर को एक आइडिया आया। उसने सोचा क्यों ना मैं इस क्वेश्चन का, ये जो लेटर है इसका आंसर लिखूं ताकि उसका भगवान में विश्वास ना टूटे, उसे लगे कि हाँ भगवान सच में है जिसने उसके लेटर का रिप्लाई किया है।
But when he opened it, it was evident that to answer it he needed something more than goodwill, ink and paper. लेकिन जब उसने पोस्टमास्टर ने लेटर खोला तो लेटर खोलते ही उसको क्या पता चला? ऑफ कोर्स उसे ये पता चला कि लेटर में उसने सिर्फ ये नहीं कहा था कि भगवान ऐसे ऐसे हो गया है, बल्कि लेंचो ने बहुत ही स्पेसिफिकली लेटर में भगवान से कहा था कि मुझे हंड्रेड पीसोस चाहिए और उन हंड्रेड पीसोस से मैं दोबारा से क्रॉप लगाऊंगा और फिर मैं दोबारा से अपने परिवार के लिए खाना और इन सब की इंतजाम, इन सब का इंतजाम कर पाऊंगा। तो जब पोस्टमास्टर ने ये पढ़ा तो उसे ऑफ कोर्स समझ आ गया कि लेंचो को सिर्फ भगवान से कोई आंसर नहीं चाहिए था कि हाँ हाँ मैं हूँ और सब ठीक हो जाएगा, बल्कि उसे एक स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ मनी चाहिए था। तो पोस्टमास्टर को भी ये समझ आ गया कि सिर्फ आंसर दे देने से, यानी गुडविल, इंक और पेपर से काम नहीं चलेगा, सिर्फ पेपर पे इंक से लिखकर और अच्छी अच्छी इंटेंशन से लिखकर कि हाँ सब ठीक हो जाएगा काम नहीं चलेगा, बल्कि उसे तो यहाँ पर शायद हंड्रेड पीसोस भी उसे देने पड़ेंगे। But he stuck to his resolution. तो अब ये जो पोस्टमास्टर था लेकिन बहुत अच्छा इंसान था, तो इसलिए ऐसा नहीं उसने सोचा कि अच्छा अब इसको पैसे देने पड़ेंगे और वो भी इतने पैसे देने पड़ेंगे तो छोड़ो मैं नहीं रिप्लाई करता हूँ। तो क्योंकि उसने डिटर्मिनेशन कर लिया था, तो रेजोल्यूशन का मतलब है निर्णय ले लिया था, डिटर्मिनेशन उसने कर लिया था, उसने ये सोच लिया था, उसने ये ठान ली थी कि मैं इसका भगवान में विश्वास बनाए रखूंगा लेंचो का, तो इसीलिए उसने सोचा कि नहीं मैं अब उसकी हेल्प करूंगा। So he asked for money from his employees. He himself gave part of his salary and several friends of his were obliged to give something for an act of charity. तो उसने क्या किया फिर पोस्ट मास्टर ने, उसने अपने जो भी एम्प्लॉयज थे उनसे पैसे मांगे, तो जिससे जो बन पड़ा उन्होंने अपने पैसे दिए। फिर उसने अपनी सैलरी से भी कुछ हिस्सा उसने निकाल के उसमें जोड़ा। साथ ही साथ उसके कई ऐसे फ्रेंड्स थे जो चैरिटी के नाम पे दान देते थे, तो उसने बोला कि देखो तुम्हें दान तो देना है ही, तो तुम मुझे दान दे दो और मैं इसमें जोड़कर उसे पे कर दूंगा, लेंचो को पे कर दूंगा। It was impossible for him to gather together the hundred pesos, so he was able to send the farmer only a little more than half. तो ये सब करने के बावजूद भी उसके लिए डिफिकल्ट था पोस्टमास्टर के लिए हंड्रेड पीसोस इकट्ठा करना। तो इसलिए वो क्या कर पाया, वो उसको लेंचो को, फार्मर को वो हाफ से थोड़ा सा ज्यादा ही दे पाया। तो हंड्रेड का हाफ हो गया फिफ्टी और उससे थोड़ा सा ज्यादा, मतलब वो अराउंड सेवेंटी पीसोस ही उसको दे पाया। He put the money in an envelope addressed to Lencho and with it a letter containing only a single word as a signature, God. तो उसने फिर इस पैसे को सेवेंटी पीसोस को एनवेलप में डाला, उसे लेंचो को एड्रेस किया, ऊपर लिखा उसने लेंचो, और फिर साथ में एक छोटा सा लेटर डाला जिसमें साइन किया गॉड, और, और कुछ उसने नहीं लिखा, बस उसने ये दिखाया कि ये गॉड की तरफ से है। तो ये आपका स्टोरी का ये पोर्शन आपको दिया गया है, इसी पे बेस्ड आपके क्वेश्चंस हैं। आप जल्दी से क्वेश्चंस भी देख लेते हैं।
तो पहला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, हु और what did Lencho have faith in? Lencho को किसमें विश्वास था? तो इसमें आपका आंसर होगा Lencho had faith in God, उसको भगवान में विश्वास था। अब चलते हैं आपके दूसरे क्वेश्चन पर। आपका दूसरा क्वेश्चन क्या था? दूसरा क्वेश्चन है आपका, whom did Lencho write a letter to? तो लेंचो ने किसको लेटर लिखा? So Lencho wrote a letter to God, उसने भगवान को एक लेटर लिखा था। अगला आपका क्वेश्चन है, what kind of a person was the postmaster? Postmaster किस तरह का इंसान था? Postmaster was a fat and amiable fellow. वो दिखने में फैट था और साथ ही वो बहुत ही प्लेजेंट, बहुत ही फ्रेंडली इंसान था, वो बहुत ही अच्छा इंसान था। आपका फोर्थ क्वेश्चन यहाँ पर है, how did the postmaster help Lencho? Postmaster ने लेंचो की मदद कैसे की? क्वेश्चन का आंसर, क्वेश्चन फोर का आंसर हम वर्कशीट में ऑलरेडी डिस्क्राइब कर चुके हैं। जब आपको वर्कशीट हम समझा रहे थे तो ऑलरेडी उसमें बताया हुआ है, तो इसलिए यहाँ पर हमने डायरेक्ट आंसर लिख दिया है। आपको कोई भी इसमें डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। तो इसमें आंसर में बस यही आएगा, अगर मैं क्विकली आपको समझाऊं तो, कि पोस्टमास्टर ने ये सोचा कि उसका विश्वास नहीं तोड़ने के लिए उसने ये डिसाइड किया कि वो लेंचो को लेटर लिखेगा गॉड की तरह साइन करते हुए, और फिर साथ ही साथ उसने फिर अपने फ्रेंड से, एम्प्लॉय से सबसे पैसे इकट्ठे करके अपनी सैलरी इंक्लूड करके वो हंड्रेड पीसोस तो नहीं दे पाया, लेकिन उसको लिटिल मोर देन हाफ उसने दिए। तो यही आपका आंसर फोर है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं आप। अब क्वेश्चन uh, फाइव है आपका, the metaphor used in the passage an ox of a man means. तो जैसा कि मैंने अगेन आपको डिस्क्रिप्शन में समझाया था, an ox of a man, तो इसका आपको यहाँ पर मीनिंग बताना है। तो ऑप्शन ए है Lencho was an idle person, मतलब लेंचो खाली रहता था पूरा दिन, कुछ काम नहीं करता था। ऑप्शन बी है Lencho was very hard working person. तो जैसे डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको बताया, ये ऑप्शन बी करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन सिक्स, तो यहाँ पे ये मिसप्रिंट है, ये फाइव नहीं ये सिक्स है। क्वेश्चन सिक्स आपका कहता है find the word from the passage which means option given in the bracket. तो पैसेज में कुछ वर्ड्स हैं, उनके मतलब यहाँ पर लिखे हैं, वो वर्ड्स आपको पैसेज में से ढूंढ के यहाँ पर लिखने हैं। तो ब्रैकेट में आपको ऑप्शंस दिए हुए हैं, इनमें से आपको करेक्ट वन चूज करना है। तो पहला है आपका क्वेश्चन ए है मॉरल सेंस। तो ऑप्शंस यहाँ पर दिए हैं कॉन्शियंस और होप। तो जैसा अगेन मैंने पैसेज में डिस्क्राइब किया, होप का मतलब होता है उम्मीद, लेकिन कॉन्शियंस का मतलब होता है आपकी क्या मॉरल सेंस है। तो ये कॉन्शियंस सही है। बी है आपका डिटर्मिनेशन। तो अगेन यहाँ ऑप्शन दिए आपको फेथ और रेजोल्यूशन। अगेन जैसा डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको कहा, रेजोल्यूशन का मतलब होता है डिटर्मिनेशन, फेथ का मतलब होता है विश्वास रखना।
सी है फ्रेंडली एंड प्लेजेंट, तो ये यहाँ पर ऑप्शन है एमिएबल और सीरियस, तो एमिएबल का मतलब है फ्रेंडली एंड प्लेजेंट। डी है आपका currency of Latin American countries, तो लैटिन अमेरिकन कंट्रीज में क्या करेंसी यूज होती है? तो यहाँ ऑप्शन है आपके सैलरी या पीसोस। तो ऑब्वियसली सैलरी तो कोई करेंसी है ही नहीं, करेंसी होती है जैसे हमारा रुपया हो गया, रुपीज हो गया और, अ, डॉलर हो गया, ये सब करेंसीज होती हैं। तो लैटिन अमेरिकन कंट्रीज में पीसो यूज होता है, सैलरी कोई करेंसी नहीं होती है। अब आगे चलते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन पर। पार्ट टू आपका यहाँ पर कह रहा है कि notice how the word hope is used in these sentences from the story. तो यहाँ दो सेंटेंसेस दिए हुए हैं जिसमें वर्ड होप यूज हुआ है और आपको इस क्वेश्चन में ये देखना है कि कैसे अलग-अलग तरीके से ये वर्ड जो है यूज हुआ है। तो पहला एग्जाम्पल आपको दिया है I hope it passes quickly. It यहाँ पर मतलब है hailstorm. I hope it passes quickly. और यहाँ पर सेकेंड एग्जाम्पल आपको दिया है there was a single hope, help from God. So in the first example, hope is a verb, which means you wish for something to happen. तो ये जो पहला एग्जाम्पल है, यहाँ पे ये जो वर्ड होप है ये वर्ब की तरह यूज हुआ है। वर्ब होते हैं एक्शन वर्ड्स, जिस इसमें यहाँ होप का मतलब है कि आप ये विश कर रहे हैं कि काश ये हो जाता, तो ये वर्ब है। In the second example it is a noun meaning a chance for something to happen. तो ये जो दूसरा आपका एग्जाम्पल है इसमें होप यूज हुआ है एक नाउन की तरह। नाउन का मतलब है यहाँ पर, इसका मतलब है अ चांस, कि ऐसा चांस कि कुछ हो जाए। तो there was a single hope, help from God. तो एक ही चांस था उसके पास, वो चांस था वो भगवान से मदद। तो होप इस तरह से यहाँ पर यूज हुआ है। तो इसी पे बेस्ड आपके क्वेश्चंस हैं, जल्दी से वो क्वेश्चंस भी देख लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, what type of word is hope in following sentences, write verb और noun against the sentence for the underlined word. तो यहाँ पर अलग-अलग सेंटेंसेस दिए गए हैं जिसमें वर्ड होप यूज हुआ है। आपको ये बताना है कि इस सेंटेंस में ये वर्ब की तरह यूज हुआ है या नाउन की तरह यूज हुआ है। तो पहला देख लेते हैं। पहला है I still have some hope that I can get to work on time. तो पहले इसमें सेंटेंस में बोल रहा है कि मुझे अभी भी ये उम्मीद है कि मैं समय पर, अ, अपने काम की जगह पहुँच जाऊँगा। तो अगर आपको ये देखना है कि वो वर्ब है या नाउन है तो आपको ये समझना, अ, पड़ेगा कि यहाँ पर मतलब क्या है होप का। तो अगर होप का मतलब है कोई विश कि काश ये हो जाता, तो वो वर्ब है।
लेकिन वहीं अगर होप का मतलब है कोई चांस, कि ये चांस, इतना चांस है या नहीं है, ये होने का आपके पास चांस है या नहीं है, तो वो नाउन की तरह यूज हो रहा है। तो जैसा कि पहले सेंटेंस में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये चांस की बात है कि वो पहुंच पाए, कि उसके पास इतना टाइम है, ये चांस है कि वो टाइम पे पहुंच जाएगा, तो इसलिए ये जो पहला वाला है ये नाउन है। अब दूसरा सेंटेंस है आपका, I am still hoping that all will turn out well. तो मैं ये अभी भी उम्मीद कर रहा हूँ कि सब कुछ ठीक होगा। तो I am hoping, मैं ये कर रहा हूँ, मैं ये विश कर रहा हूँ, तो इसलिए ये वर्ब है, एक्शन वर्ड है ये। थर्ड है Lencho never gave up hope. Lencho ने कभी उम्मीद नहीं छोड़ी। तो क्योंकि अगेन ये एक लेंचो यहाँ पर गेव अप एक्चुअली में वर्ब है, गेव अप एक फ्रेजल वर्ब है और होप नाउन की तरह एक्ट कर रहा है क्योंकि उसने उम्मीद कभी नहीं छोड़ी। उसने क्या नहीं छोड़ा? उसने उम्मीद नहीं छोड़ी। तो ये चांस की बात है, तो यहाँ पर ये नाउन है। फोर्थ है आपका our children are our greatest hope for the future. हमारे जो बच्चे हैं वही हमारे फ्यूचर की, आने वाले कल की सबसे बड़ी उम्मीद है। तो बच्चे क्या हैं? वो उम्मीद है। तो जब आप ऐसे खुद से सेंटेंस से क्वेश्चन पूछते हैं तो आपको ये अंदाजा लगाना आसान हो जाता है कि वो वर्ब है या नाउन है। तो क्योंकि यहाँ कोई एक्शन नहीं कर रहे हैं, होप जो है कोई एक्शन नहीं दिखा रहा है, तो वो वर्ब नहीं है, वो नाउन है। लास्ट है आपका I hope everyone likes this exercise. मैं ये उम्मीद करता हूँ या करती हूँ कि सभी को ये एक्सरसाइज पसंद आए। तो अगेन क्योंकि आप कर रहे हैं, जैसे ही मैंने कहा मैं उम्मीद करती हूँ, मतलब कि आप कुछ एक्शन कर रहे हैं, तो होप यहाँ पर वर्ब की तरह यूज हुआ है। तो आज की आपकी वर्कशीट में इतना ही है। उम्मीद करते हैं आपको ये वर्कशीट अ, समझ आ गई हो अच्छे से। Even we hope that you understood this worksheet. आपको कोई भी अगर डाउट है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछिए। इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आज के लिए इतना ही है। Thank you.